नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज हम बात करेंगे ईडी यानी Erectile Dysfunction के बारे में और आपको बताएंगे कि वास्तव में इस बीमारी के कितने सारे कारण हैं, कौन से ऐसे कॉजेटिव फैक्टर्स या ट्रिगर फैक्टर्स हैं जिससे परेशानी बढ़ सकती है, किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए जब आप ईडी का ट्रीटमेंट कराते हैं और कौन सी ऐसी homeopathic medicine हैं जो कॉज यानी कारण के हिसाब से अगर आप लेते हैं तो ईडी की परेशानी में आपको इम्प्रूवमेंट आए। सभी बातों को समझने के लिए video को प्लीज़ पूरा देखिए। अगर आप वास्तव में ईडी की प्रॉब्लम से छुटकारा चाहते हैं तो साइंटिफिक बातों को समझिए, समझ में आए तो थम्स अप दीजिए और अगर ऐसी ही वीडियोस चाहिए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई आखिर ये ईडी यानी Erectile Dysfunction होता क्या है। देखिए, बातों को समझने के लिए दिमाग पहले पूरा खोल लीजिए, है ना, सोच को अपनी बढ़ाइए। Erectile Dysfunction कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है, ठीक है। Erectile Dysfunction में बेसिकली तीन चीज़ें होती हैं। पहला, इरेक्शन ना हो पाना, दूसरा, इरेक्शन को होल्ड करके ना रख पाना और तीसरा, डिज़ायर ही ना होना, ठीक। तो ये तीन तरह की परेशानी में से कोई भी अगर कंप्लेंट आपको होती है तो वो ईडी की कैटेगरी में आती है। अब ये मान के चलें कि 10 में से किसी एक व्यक्ति को ईडी की परेशानी ज़रूर होती है। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जिसे ज़िंदगी में कभी भी ईडी की परेशानी ना हुई हो। तो अगर आप ईडी यानी Erectile Dysfunction से जूझ रहे हैं तो टेंशन मत लीजिए, ये कोई बहुत बड़ी कंप्लेंट नहीं है। अब सवाल उठता है कि अगर आप उसका ट्रीटमेंट करना है तो किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। देखिए, ज़रूरी है समझना कि ईडी के लिए बहुत सारे causes होते हैं, Erectile Dysfunction के बहुत सारे causes होते हैं। अगर आपको लगता है कि भाई मेरा इरेक्शन नहीं हो पा रहा प्रॉपरली, या मैं ज़्यादा देर तक इरेक्शन को कंट्रोल या होल्ड करके नहीं रख पा रहा हूँ, या मेरी डिज़ायर ख़त्म हो गई है और मैं किसी डॉक्टर को दिखा लेता हूँ, कोई video देख लेता हूँ, उसके हिसाब से भाई बताया गया ये दवा बहुत बढ़िया है, ये लिक्विड बहुत अच्छा है, है ना, या ये ड्रॉप्स बहुत अच्छी हैं, या ये सिरप बहुत अच्छा है, या ये जड़ी बूटी कुछ है बहुत अच्छी है, इसे यूज़ कर लेते हैं, कुछ दिन तक यूज़ करते हैं, इससे इंप्रूवमेंट आ जाएगा। दूसरे को भी आया है, आपने अपने किसी फ्रेंड को बताया, किसी रिलेटिव को बताया, किसी कलीग को बताया, उसने कहा अरे यार मुझे को भी हुआ था, मैंने ये दवाई खाई थी, इंप्रूवमेंट आ गया था, चिंता मत कर, ये दवा खा ले, इंप्रूवमेंट आ जाएगा। नहीं, ये काम बिल्कुल भी ना करें अगर आप वास्तव में कम से कम समय में ईडी की प्रॉब्लम से छुटकारा चाहते हैं तो। हिट एंड ट्रायल मेथड बिल्कुल भी मत करिए।
आप सभी लोग जो इस video को देख रहे हैं, बहुत सारे लोग एजुकेटेड होंगे, पढ़े लिखे होंगे, तो वो बेवकूफ़ी मत करिए जो अभी तक आप लोग करते आ रहे हैं। हिट एंड ट्रायल मेथड में कई बार ऐसा हो जाता है कि हमारी कंप्लेंट बढ़ती चली जाती है क्योंकि हमें ईडी के पीछे के कारणों के बारे में पता ही नहीं होता। इसी वजह से लोगों को दवाई खाने के बाद भी इंप्रूवमेंट नहीं आता। अब बहुत सारे लोगों को लगता है कि भाई जो भी video डॉक्टर्स यूट्यूब पर बना रहे हैं, जो कहते हैं कि डॉक्टर को दिखा लो, वो चाहते हैं मरीज उनके पास आए। अरे भैया, हम नहीं चाहते, हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे पेशेंट्स हैं। हम आपका भला चाहते हैं, इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि अगर आप बाकियों की तरह हिट एंड ट्रायल करने लग जाएंगे तो जो परेशानी आपकी पहले तो एक महीने में ठीक हो जानी चाहिए, उसे तीन चार महीने लग जाएंगे। और अगर उस बीमारी के पीछे, उस तकलीफ के पीछे कोई बड़ा कारण हुआ जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे, या कुछ काम आप ऐसे कर रहे हैं, कुछ चीज़ें आप ऐसी खा रहे हैं, या कुछ दवाइयाँ ऐसी आप ले रहे हैं जिससे कि ये प्रॉब्लम इंप्रूवमेंट की तरफ नहीं लेके जाएगी आपको, है ना, तो फिर आप उससे अनभिज्ञ रह जाएंगे और प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। अब अगला सवाल उठता है, कौन-कौन से कारण हैं वास्तव में ईडी के? देखिए, सबसे पहले हम कॉमन कारणों की बात करते हैं एक आम आदमी की भाषा में। नंबर वन कारण है ओवर इंटेलिजेंस। ओवर इंटेलिजेंस मतलब कि या तो हम बहुत ज़्यादा सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहे हैं, जितने हमें अंतराल पे करना चाहिए उससे कहीं कम इंटरवल पर कर रहे हैं, यानी बहुत ज़्यादा इंटरकोर्स में इंडल्ज है, या फिर हम ओवर मास्टरबेशन में इंडल्ज है, या पहले हमने बहुत ज़्यादा ओवर मास्टरबेशन करा है, यानी सेक्सुअल एक्सेसेस या ओवर इंटेलिजेंस। ठीक, दूसरा कारण हो गया ब्लड सप्लाई। अगर आपकी ब्लड सप्लाई ऑल्टर्ड है या लैक ऑफ ब्लड सप्लाई है आपके पेनस यानी ऑर्गन के अंदर, मेल ऑर्गन के अंदर, तो ऐसे में Erectile Dysfunction की प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तीसरी बहुत बड़ा कॉज जो यहाँ पर होता है वो है हार्मोनल इम्बैलेंस। अगर आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन अच्छा नहीं है तो कभी ना कभी आपको ईडी यानी Erectile Dysfunction की परेशानी ज़रूर होगी। खासकर अगर इरेक्शन हो जाएगा तो इरेक्शन होल्ड करने में आपको परेशानी होगी या फिर सेक्सुअल डिज़ायर धीरे-धीरे समय के संग कम होती जाएगी। अब यहाँ पर चौथा एक बहुत बड़ा कारण जो है वो है नर्वस कंप्लेंट्स, यानी अगर आपकी नसों में परेशानी है, यानी आपका यानी नर्व और मसल के बीच का जो कोऑर्डिनेशन है किसी भी कारणों से डिस्टर्ब्ड है, तो आपको ईडी की परेशानी ज़रूर हो सकती है। इसके अलावा जनरलाइज्ड वीकनेस, अगर आपको किसी बीमारी की वजह से वीकनेस है या अपनी न्यूट्रिशन में कमी की वजह से वीकनेस है या शरीर में किसी और तरह की परेशानी है जिसकी वजह से वीकनेस आ रही है, तो आपको ईडी की परेशानी हो सकती है। ये इन जनरल अगर हम बात करें तो कॉजेज हो जाते हैं। ठीक, अगर आप डॉक्टरी भाषा में समझें तो बेसिकली हम लोग जो फोकस करते हैं वो करते हैं, पहला तो हार्मोनल कॉज हो गया कि भाई टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम है इस वजह से ईडी हो रहा है। दूसरा नर्व्स कि भाई आपकी नसों में परेशानी है, कोई ना कोई नर्व न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर है, उसकी वजह से आपको जो है परेशानी हो सकती है। बहुत सारी बीमारियों में देखा गया है कि नर्वस कोऑर्डिनेशन जो है गड़बड़ा जाता है, उस वजह से पेशेंट को ईडी की परेशानी हो जाती है।
बहुत सारे केसेस के अंदर कोई अंडरलाइंग मेजर डिजीजेस हैं, जैसे फॉर एग्जांपल पार्किंसंस की परेशानी है, डिप्रेशन की परेशानी है, एसोमनिया यानी नींद ना आने की परेशानी है, तो ऐसी कंप्लेंट्स में भी ईडी की परेशानी पेशेंट को ज़रूर हो सकती है, राइट। इसके अलावा फोर्थ जो कॉज हो गया वो हो गया डेबिलिटेटिंग डिजीजेस। अब अगर सपोज आपको कैंसर या संबंधी परेशानी हो रही है, या फिर आपके शरीर में कोई कोई ऐसा बड़ा ट्यूमर हो रहा है जो आपको तकलीफ दे रहा है, या फिर आपको डायबिटीज़ की परेशानी है, या आपको हाइपरटेंशन की दिक्कत है, तो ऐसी डेबिलिटेटिंग कुछ डिजीजेस के अंदर, या फिर हम ऐसा कहें कि यूजुअल या अनयूजुअल डिजीजेस के अंदर जो कि प्रोलॉन्ग चलती रहें, बहुत समय से चलती रहें, उसमें भी आपको ईडी की परेशानी हो सकती है, ठीक। अब देखिए ईडी के कुछ ट्रिगर फैक्टर्स भी हैं, यानी कुछ ट्रिगर ऐसी चीज़ें जिनसे कि ईडी आपका बढ़ सकता है। उसमें सबसे पहले आ जाती हैं दवाइयाँ। दवाइयाँ कौन-कौन सी? अगर आप बीपी की दवा बहुत ज़्यादा समय तक खा रहे हैं या ज़्यादा समय से खा रहे हैं, लेकिन वो बीपी की दवा से आपका बीपी कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो ऐसे में आपको ईडी की दिक्कत हो सकती है। अगर आपकी शुगर अनकंट्रोल्ड है और आप कुछ ज़्यादा ही दवाइयाँ खा रहे हैं, उसके बाद भी शुगर कंट्रोल में नहीं आ रही, ईडी की परेशानी आपको हो सकती है। अगर आप अपने वज़न को कम करने के लिए या वज़न को बढ़ाने के लिए कुछ दवाइयाँ खा रहे हैं, अपनी डाइट के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे या एक्सरसाइज प्रॉपरली नहीं कर रहे, सिर्फ दवाई पर डिपेंडेंट है, ईडी की परेशानी आपको हो सकती है। अगर आप थायराइड संबंधी दवाइयाँ खा रहे हैं या शुगर संबंधी दवाइयाँ खा रहे हैं या कोई और हार्मोन डिसऑर्डर संबंधी दवाइयाँ खा रहे हैं, ईडी की परेशानी आपको हो सकती है। इसके अलावा अगर आप नींद की दवाइयाँ आप खाते हैं तो ईडी की समस्या आपको हो सकती है। अगर आप एंटी एलर्जिक्स बहुत ज़्यादा लेते हैं या एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा लेते हैं तो कई बार जो है हमारे नसों में या हमारे गैस्ट्राइटिस की वजह से भी, और ख़ासकर एंटी हिस्टामिनिक्स के संग में क्या होता है कि वो ट्रैंक्विलाइजर टाइप होती है कि लोगों को खाने के बाद नींद सी आती है और बॉडी कुछ हद तक शिथिल या रिलैक्स हो जाती है, इस वजह से भी ईडी की परेशानी हो सकती है। अगर आप कुछ साइकोलॉजिकल ड्रग्स खा रहे हैं, जैसे सपोज साइकोलॉजिकल मतलब साइकेट्रिक ड्रग्स खा रहे हैं, जैसे डिप्रेशन के लिए, एंग्जाइटी के लिए या नींद ना आने के लिए, इंसोम्निया के लिए, तो उसकी वजह से भी आपको ईडी की समस्या हो सकती है। इसके अलावा अगर हम हैबिट्स की बात करें तो अगर आप स्मोकिंग कुछ ज़्यादा ही करते हैं, हंड्रेड परसेंट आपको ईडी की दिक्कत कभी ना कभी ज़रूर होगी, होगी तो बहुत समय लगेगा रिकवर होने में। सिमिलरली अगर आप अल्कोहल लेते हैं और अगर आप रेगुलर अल्कोहल अल्कोहलिक हैं तो कहीं ना कहीं ईडी आपको ज़रूर परेशान करेगा। या फिर अगर आप इर्रेगुलर अल्कोहलिक हैं, यानी रेगुलर अल्कोहल नहीं लेते पर जब भी लेते हैं तो बहुत ज़्यादा मात्रा में लेते हैं, तो वहाँ पर तो ईडी की समस्या आपको ज़रूर होती है। इसके अलावा अगर किसी और तरह के ड्रग्स का आप सेवन करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको नसों में, मांसपेशियों में कमजोरी ज़रूर आएगी, तकलीफें ज़रूर होंगी, उसकी वजह से भी आपको ईडी की समस्या बरकरार रह सकती है। अब आ जाइए ट्रीटमेंट के बारे में कि भैया क्या होम्योपैथी में ईडी का ट्रीटमेंट मौजूद है? बिल्कुल मौजूद है, बहुत अच्छे से मौजूद है। और होम्योपैथी में ज़्यादा इफेक्टिव ट्रीटमेंट इसलिए है क्योंकि देखो आपको पता है होम्योपैथी सिम्टोमेटिक है, यानी हम लक्षण के हिसाब से दवा देते हैं, तो जैसी परेशानी उसके हिसाब से दवाइयाँ। तो ईडी की होम्योपैथी के अंदर अगर हम ढूंढने बैठेंगे तो लगभग सौ से ज़्यादा दवाइयाँ मौजूद हैं।
सौ से ज़्यादा दवाइयाँ मौजूद हैं और हमें कितनी दवाइयों के बारे में पता होता है? मुश्किल से दो, तीन, चार, पाँच या फिर कॉम्बिनेशन मेडिसिन के बारे में पता होता है। ठीक, तो अगर हम इस तरह बात करें कि मैं मरीज को ठीक करना चाहता हूँ या इस video के थ्रू लोगों को वो दवाइयाँ बताना चाहता हूँ तो इफेक्टिव है, तो कारण के हिसाब से दवाई के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रॉमेटिक ट्रॉमेटिक causes की। अगर सपोज करो आपको पेनाइल एरिया में या मेल सेक्सुअल ऑर्गन में कहीं कोई चोट लग गई, आपको हर्निया, हाइड्रोसील कुछ भी तरह की दिक्कत हो रही है, या आपको नसों में कोई ऐसी परेशानी हो रही है, या लैक ऑफ ब्लड सप्लाई हो गई चोट लगने की वजह से, तो अगर वहां पर Erectile Dysfunction हो जाता है तो ऐसे में first and the most important medicine is Arnica montana. अगर आप आर्निका मोंटाना लेना चाहते हैं, चोट लगने के बाद इरेक्शन, Erectile Dysfunction होने की वजह से बहुत कम होता है, लेकिन दस परसेंट केसेस में अक्सर ये देखा जाता है किसी दोस्त यार ने मस्ती मजाक में मार दिया या किसी, किसी भी तरह से हमें चोट लग गई, बाइक पे चल रहे थे, कहीं हमने ब्रेक मारा उसकी वजह से चोट लग गई, तो अक्सर उस वजह से Erectile Dysfunction हो जाता है। अगर ऐसा है तो Arnica montana is a very good medicine. महसूस अगर आपको है, कंफर्म है आप उसकी वजह से हो रहा है, तो आर्निका मोंटाना दो सौ में दिन में दो बार के हिसाब से लीजिए, लगभग एक महीना कंटिन्यू करिए, आपको इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। लेकिन एक महीने के बाद आप आर्निका बिल्कुल भी यूज़ ना करें, आप एक नियर बाय डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद किसी और कारण को पता करें, उसके हिसाब से दवा खाएं। ठीक, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं ओवर इंटेलिजेंस के बारे में। अगर आपको सेक्सुअल इंटरकोर्स या सेक्सुअल लाइफ में ओवर इंटेलिजेंस है, कुछ ज़्यादा ही सेक्सुअल इंटरकोर्स में आप लगे रहते हैं, या फिर आपकी फ्रीक्वेंसी जो इंटरकोर्स की है वो कहीं ज़्यादा है और उसके बाद अब आपको ईडी की परेशानी हो रही है, तो Avena sativa is a very good medicine. आप अवीना सटाइवा मदर टिंचर में इस्तेमाल करने की कोशिश करिए। आप लगभग दस बूंद दवा दिन में तीन बार के हिसाब से एक महीने तक कॉन्स्टेंटली लीजिए। सेक्सुअल इंटरकोर्स कुछ दिन के लिए बंद कर दीजिए, अपनी डाइट एक्सरसाइज के ऊपर ध्यान दीजिए, आपको ईडी की परेशानी में इंप्रूवमेंट जरूर आएगा। ठीक, अब या तो ओवर मास्टरबेशन आप कर रहे हैं या फिर आपने ओवर मास्टरबेशन कभी अपनी ज़िंदगी में किया है और उसके बाद से ईडी की समस्या आपको हो गई है और जो सॉल्व नहीं हो रही है, तो ऐसे में Caladium seguinum is a very good medicine. अगर आप कंफर्म हैं कि मेरे को ज़्यादा मास्टरबेट करने के बाद से ईडी की दिक्कत हुई है या फिर मैं पहले करता था और अब मुझे उसके बाद से ईडी की दिक्कत हल्की हल्की शुरू हुई, अब बढ़ती जा रही है, तो कैलेडियम बहुत अच्छी दवा है। कैलेडियम दो सौ पोटेंसी में लीजिए, दिन में एक बार के हिसाब से लीजिए, रेगुलरली लीजिए और एक महीने लेके देखिए। आप उस समय मास्टरबेशन बिल्कुल बंद कर दीजिए, कंट्रोल करने की कोशिश करिए, डाइट एक्सरसाइज के ऊपर ध्यान दीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट ईडी की प्रॉब्लम में इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। अब अगर हार्मोनल कॉजेज़ हैं, यानी आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम है या फिर थायराइड संबंधी परेशानी है, आप, आप इसकी कोई दवा खा रहे हैं, या डायबिटीज़ संबंधी प्रॉब्लम है उसकी आप दवा खा रहे हैं, या कुछ डिप्रेशन की परेशानी है, आपका सेरोटोनिन कम है, कॉर्टिसोल स्ट्रेस की वजह से बढ़ा रहता है, उन सब की आप हार्मोनल कुछ दवाइयाँ खा रहे हैं और ऐसी कंडीशन में ईडी की समस्या है, तो ऐसे में Conium maculatum is a very good medicine. ये एजिंग प्रोसेस, बढ़ते हुए एजिंग प्रोसेस को ये बहुत जल्दी से जो हो रहा है उसकी वजह से होने वाले ईडी को सॉल्व करने की बहुत अच्छी मेडिसिन है।
आपको ज़रूर इंप्रूवमेंट देगी। ऐसे में कोनियम मैक्यूलेटम 200 पोटेंसी दिन में एक बार अर्ली मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक ज़रूर लीजिए, पाँच बूंद दवा लीजिए, आधा कप पानी में लीजिए। अगर आप ये दवा इस तरह लेते हैं, एक महीने लेते हैं और अगर आप अपने दवाइयों को कंट्रोल रख रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, डाइट का ध्यान दे रहे हैं, योग रेगुलरली कर रहे हैं, तो हार्मोनल संबंधी परेशानियों में भी इंप्रूवमेंट आएगा और आपकी बाकी तकलीफ़ों में, ईडी की प्रॉब्लम में खासकर इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। लेकिन ध्यान रखिए, दिन केवल एक महीने या तीस दिन के लिए लीजिए, उसके बाद दवा बंद कर दीजिए, किसी डॉक्टर से सलाह लीजिए, तभी उसके बाद आगे दवा लीजिए। अब अगर बिल्कुल डिज़ायर ख़त्म हो गई, सेक्सुअल डिज़ायर कंप्लीटली निल हो चुकी है, बिल्कुल अच्छा नहीं कर रही है, ना तो इरेक्शन ही हो पा रहा है, ना प्रॉपरली इरेक्शन होल्ड कर पा रहे हैं और आप बुरी तरह से परेशान हैं, कंसीव भी नहीं हो रहा है, कंसीव करना चाह रहे हैं, यानी कंप्लीट इम्पोटेंसी है और ईडी के संग में आपको इम्पोटेंसी 100% दिख रही है रिपोर्ट्स के अंदर भी, यानी आपका जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो भी कम हो गया है, आपके स्पर्म एनालिसिस आपने कराया, सीमन एग्जामिनेशन कराया, वो भी अच्छा नहीं है और अब आप इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो भाई सबसे पहले शुरुआत न्यूफार लूटिया से करिए। न्यूफार लूटिया का मदर टिंचर लगभग 10 बूंद दवा के हिसाब से दिन में तीन बार लीजिए, महीने भर लीजिए, डॉक्टर से सलाह लीजिए और कारण ढूंढिए, ढंग से डाइट, एक्सरसाइज और दूसरी दवाइयाँ लीजिए, संग में न्यूफार लूटिया लीजिए, एक महीने लीजिए, आपको रिजल्ट दिखने लग जाएगा। आगे दूसरी दवाइयों की ज़रूरत पड़ेगी तो एक महीने के बाद होम्योपैथिक डॉक्टर से सलाह लीजिए, उसके हिसाब से दवाइयाँ लीजिए, इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। ठीक, तो अगर आपको बातें समझ में आई हो मेरे से, अगर आपको लगता है कि भाई डॉक्टर साहब ने दवा ठीक बताई है, तरीके सही बताए हैं, वीडियो अच्छी थी, थम्स अप ज़रूर दीजिए और अगर ऐसी ही वीडियोस आगे चाहिए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.